सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel superfast news को और साथ ही प्रेस करें बेल आइकन ताकि आप हमारी लेटेस्ट वीडियो को देख सकें।
नमस्कार, मैं जितेंद्र प्रसाद superfastt news में आपका स्वागत है। महाराष्ट्र में इन दिनों जहां एक और महाविकास अघाड़ी की सरकार संकट में है, वहीं शिवसेना के उद्धव ठाकरे और संजय राउत बागी गुट को नए नए संदेश दे रहे हैं। वहीं केंद्र सरकार ने भी इसमें बागी गुट को सुरक्षा मुहैया करा करके अपनी एंट्री दर्ज कर दी है। हमारे साथ जयप्रकाश जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष पंकज सहाय हैं। पंकज जी, आपका स्वागत है। पंकज जी, इन दिनों जो महाराष्ट्र में जो घटनाएं चल रही है, विपक्षी लगातार आरोप लगा रहे हैं कि बीजेपी विपक्षी दलों की सरकार को नहीं चलने दे रही है, तो इस बात के आप कितना क्या क्या कहना चाहेंगे?
सबसे पहले तो <clears throat> जो वर्तमान स्थिति महाराष्ट्र की बन रही है कि महाविकास अघाड़ी, यह महाराष्ट्र का एक कॉमन प्लेटफॉर्म था जिसमें महाराष्ट्र के विकास के लिए एनसीपी, कांग्रेस और शिवसेना ये मुख्य पार्टियां मिल करके एक शक्ल दिया इन्होंने, जिससे कि पूरे महाराष्ट्र के विकास की बात कर सकें। तो जहाँ तक विकास की बात है तो महाराष्ट्र का विकास तो मुझे कुछ नज़र आया नहीं, लेकिन जैसे ही केंद्र में सरकार हिंदुत्व के मुद्दे पर देश में एक आ, कह लीजिए कि बहुत बड़ा अभियान चला करके एक बहुत बड़ा बवंडर खड़ा किया, तो उसका असर कहीं ना कहीं शिवसेना के आंतरिक जो उसकी सोच थी, जो विचारधारा थी, उस पर चोट लगी और उन्हें लगने लगा, शिवसेना के विधायकों को या उनके जो भी सक्सेसर्स हैं, उनको ये लगने लगा कि आज तो हम सरकार में हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आने वाले समय में जिस तरीके से ग्रिप कर रही है एनसीपी और कांग्रेस, उद्धव जी हमारी मुख्य विचारधारा के अनुरूप सरकार को चला पाएँ। उसका सबसे बड़ा कारण था, आप देखिए, शिवसेना का गठन किस लिए हुआ था? शिवसेना का गठन मुस्लिम के खिलाफ हुआ था कि यह मुसलमान यहाँ पे जो जो भी उनका अपना द्वेष था, तो उन्होंने हिंदुओं के हित की बात करते हुए बाल ठाकरे जी ने एक शिवसेना नाम की संस्था खड़ी करी और पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म पे आए और उन्होंने इसको आगे बढ़ाया और आज उनके बेटे उद्धव ठाकरे ने इस मंच को संभाला। लेकिन इन्होंने जो मेन उसका मुख्य कह लीजिए जो विचारधारा थी, जो अंतरात्मा थी उसकी, वो हिंदुत्व था। तो हिंदुत्व के एजेंडे पर बात न करके ये धर्मनिरपेक्ष की बात करना शुरू कर दिए थे सरकार में आने के बाद। चूँकि सत्ता जो सबसे बड़ी चीज़ होती है, सत्ता सत्ता ललायित जो लोग होते हैं वो पहले ही बात करेंगे अपने इंटरेस्ट की, तभी अलायंस में सरकार बनी और इस तरह से चलाएगी। तो महाराष्ट्र का विकास अघाड़ी और ये वो वर्ड तो ये सब आईवास दिखाने के लिए होता है। तो बेसिकली एकनाथ शिंदे जी को ऐसा लगा और उन विधायकों ने साथ दिया कि हाँ अब आपको हिंदुत्व के मुद्दे पे अड़े रहना पड़ेगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को देख रहे हैं कि उससे तो विद्वेष हो रहा है, उससे तो कट रहे हैं हम, तो औचित्य क्या बचेगा, कहीं नहीं बचेगा। तो इस वजह से एक लड़ाई लड़ी गई और भारतीय जनता पार्टी को ये मौका मिल गया कि अब ये इससे बढ़िया मौका नहीं है कि विधायक थोड़ा आंखें तरेड़ रहे हैं बाकी कांग्रेस और एनसीपी की तरफ से, तो इसका मौका उठाने के लिए उसने जाल फेंका और उसमें एक साथ कई मछलियां जो हैं वो आ गई हैं। अब सवाल उठता है, वक्त बताएगा, चूँकि इससे लीगल पैरामीटर भी हैं, वक्त बताएगा कि कैसे हम करें। तो इसलिए मुझे नहीं लगता ये सिर्फ सत्ता के लालच की लड़ाई है, बाकी महाराष्ट्र के लोगों से कोई लेना देना नहीं।
नहीं तो जैसे विपक्षी आरोप लगा रहे हैं कि भाजपा विपक्षी पार्टियां की जहां जहां सरकार है वहां गिराए, जैसे कि कर्नाटक में हुआ वैसे महाराष्ट्र में हुआ।
देखिए, भाजपा तो वो तो करती है, वो तो स्वाभाविक है। कांग्रेस भाजपा कोई भी सेंट्रल में बैठी अगर बड़ी पार्टियां हैं तो वो चाहेंगी कि जहां से ज़्यादा से ज़्यादा राज्यों में सरकारें हमारी बने, क्योंकि उसका सबसे बड़ा मुद्दा देखिए आज के डेट में इतना बड़ा कंपेन चल रहा है, राष्ट्रपति महामहिम के चुनाव का समय आ गया है और महामहिम के चुनाव में सभी एम एल एज़ का बहुत बड़ा रोल होता है। तो एक तरह का जनमत बनना है और वो विधायक सबको ये तो भाई वो तो चाहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा भाजपा के फॉलोअर्स हों, भाजपा की सरकारें हों, भाजपा नियंत्रित हों, जिससे कि हम जैसे देखिए इन्होंने पारी खेली कि द्रौपदी मुर्मू जी को राष्ट्रपति का उम्मीदवार बनाया तो आदिवासी का एक संदेश दिया और हेमंत सोरेन को आ, कहा कि भाई माननीय मुख्यमंत्री ने कहा कि भाई ठीक है जी, अब हम पशुपेश में पड़ गए कि अब मैं आदिवासी <laughs> को सपोर्ट करूं या अपनी जो अलायंस है यूपीए उसको सपोर्ट करूं। तो यहाँ पे आकर के थोड़ा सा मुद्दे बन जाते हैं। तो भाजपा तो चाहती है कि जहाँ मर्जी जहाँ, लेकिन सरकार गिरने का मौका देना भी एक अपराध है ना कि आप मौका देते हो, आपके अपने मुद्दे हट जाते हैं, आप अपने समझौते करने लगते हो, तो जब आप कमज़ोर पड़ोगे तो दूसरा हमला करेगा, ये तो प्राकृतिक नियम है। इसलिए कोई ऐसा खास हम नहीं कहें कि गलतियां उन लोगों की भी हैं जो पार्टियों को कमज़ोर करते हैं, राज्य में सरकारें चला नहीं पाते हैं, तो बड़े तो आएंगे ही और आकर के उनको खाई जाएंगे, यही हो रहा है।
अच्छा, भी लगभग 20 साल बाद सुप्रीम कोर्ट ने प्रधानमंत्री narender modi, जो उस समय गुजरात के तत्कालीन मुख्यमंत्री भी थे, उन्हें क्लीन चिट दी है।
देखिए, जब जस्टिस कहते हैं ना कि जस्टिस डिले is denial, तो सवाल उठता यह है कि अब 20 साल बाद गोधरा दंगा और वो जो ट्रेन का जो हुआ, जिस तरह से मुसलमानों ने किया कि उसको ट्रेन को जला दिया, वो कौन सी ट्रेन थी? गोधरा एक्सप्रेस, वहाँ फिर वो सब हुआ। तो यह इंस्टेंट जांच जितनी होनी चाहिए थे, इसमें अगर आज मोदी जी क्लीन चिट निकले हैं तो उसके लिए दोषी कांग्रेस है, क्योंकि जब ये घटना घटी, जब ये चीज़ें उठाई गई, तो उस समय केस रजिस्टर्ड करना, देखिए इनिशियल एफआईआर जब होता है और उससे लेकर के जांच जब तक कंक्लूड होता है, ट्रायल तो बाद में होता है, अब क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स तो अलग चल रही है, आईपीसी कौन कौन सी लगी है उस पर डिपेंड करता है। तो क्लीन चिट मिलना, कुछ एविडेंस होंगे ऐसे जो उनके खिलाफ नहीं होंगे, एविडेंस के अलावा ट्रायल में कुछ ऐसी चीज़ें पाई गई हैं जिसमें उनका दोष नहीं है, तो क्लीन चिट तो मिल ही गया। तो क्लीन चिट मिल गया तो भाई न्यायालय का दिया हुआ अब है, तो न्यायालय तो इतने लंबे समय तक विवेचना करने का कोई निर्णय देती है तो वो कुछ सोच के देती है, एविडेंस तो हमने देखा नहीं है, इसलिए हम बहुत ज़्यादा उसको कुछ नहीं कहेंगे। लेकिन हाँ, एक चीज़ याद है कि प्रधानमंत्री जब वाजपेयी जी थे उस समय, तो उन्होंने एक बात कही थी कि राजधर्म इन धर्मों से बड़ा ऊपर होता है और राजधर्म निभाने की ज़रूरत है। तो कहीं ना कहीं मोदी जी को इसकी आँच तो लगी थी और उसमें क्या एविडेंस आए नहीं आए ये तो विषय था, चुनाव कोर्ट कोर्ट का मामला था। तो जहाँ तक क्लीन चिट दिया गया तो अब न्यायालय ने जब दिया है तो ठीक ही दिया होगा, इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं। तो मैं समझता हूँ कि निर्णय तो न्यायालय का है, तो मेरे हिसाब से तो क्लीन चिट दिया गया तो ठीक है।
ओवरऑल स्थिति देखा जाए तो जयप्रकाश जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर भारत की जो स्थिति इस समय है उस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, भारत की स्थिति मैं पहले भी कह चुका हूँ कि ओवरऑल देखा जाए तो विदेशी द्विपक्षीय संबंधों पर अगर देखा जाए तो बहुत अच्छी चल रही है और दबाव एक तरह का हमारे जो पड़ोसी कंट्री हैं उन पे काफ़ी भारी बना हुआ है जो हमारे खिलाफ हैं, और जो अदर जो कंट्री हैं उनके साथ रिश्तों को बनाने में जो दिक्कतें आती हैं उसको रिजॉल्व किया जा रहा है, वो अच्छा काम चल रहा है। बट एक चीज़ का बड़ा ही दुख है और वो है आर्थिक। आर्थिक मोर्चे पे शुरू से यह सरकार फेल रही है। रुपया, माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी कहते थे कि मनमोहन सिंह की जो सरकार थी तो ये प्रचार में जाते थे, तो मैंने कई भाषणों में सुना है, ये कहा करते थे कि रुपया पतला हो रहा है मनमोहन सिंह जी, इसके कारण क्या हैं, आप जवाब दीजिए। और वो मांगा करते थे, पब्लिक जनता के बीच में पब्लिक रैली में बोलते थे। मैं तो कहता हूँ रुपया ट्रांसपेरेंट हो गया है, अभी तो रुपया की कीमत आप देखिए ना, डॉलर के मुकाबले हम कहाँ खड़े हैं और महंगाई चरम पे है। तो सवाल उठता है, ऐसा नहीं है कि कांग्रेस की सरकार थी और दस साल का समय बीता, अभी सात साल ही सरकार बीता है तो आप ऐसे हो गए कि बस मतलब महंगाई तो डबल होती जा रही है। पेट्रोल तो किसी ने सोचा ही नहीं था कि हंड्रेड पार कर जाएगा, जबकि आपके पास आज के डेट में फैसिलिटी है, एक तरह से मिल गई इस यूक्रेन वॉर के बाद कि आपको रशिया से पेट्रोल मिल रहा है सस्ता, और आपके दो तीन डिसीजन इस देश को, एक तो डिमोनेटाइजेशन मेरे समझ में नहीं आया, जीएसटी मेरे समझ में नहीं आया, ये दो चीज़ें अर्थव्यवस्था के लिए अच्छी नहीं रही। और दूसरा, आर्थिक मोर्चे पर यह सरकार एकदम विफल है। प्रोजेक्शन दे रहे हैं कि आने वाले दस सालों में, पाँच सालों में आपके दर्द कम जाएंगे, लेकिन जो साठ करोड़ जनता है जो आज आर्थिक रूप से त्रस्त है, न तो उसको एक तो कोरोना आया, किसी तरह की एक खाना देने के अलावे, राशन देने के अलावे आप कोई रेकरिंग चीज़ों को जो होता है उसको लेकर के किसी तरह का देश भर में कोई सम्मेलन करके नहीं बताया कि सरकार कहाँ खड़ी है, खजाने में पैसा कितना है, क्या योजनाएं ला रहे हैं। योजनाएं तो ला रहे हैं लेकिन योजनाएं धरातल पर नहीं आ रही हैं। आप चले जाइए बैंकों में, मुद्रा लोन, ये लोन, वो लोन, आई वाश है, साठ सत्तर लोगों को मिल गया, मिल गया, नॉर्मल आदमी को पता भी नहीं चलता, अवेयरनेस नहीं है। उसके बाद देते हैं आप स्किल इंडिया, उसके बाद देते हैं स्टार्टअप। आप गिनती कर लीजिए कि इतनी बड़ी आबादी में बेरोजगारी में कितने लोगों को इस तरह का फैसिलिटी मिला और उसका अवेल किए, और नहीं मिलने के पीछे क्या कारण रहा, सिस्टम का दोष है। तो इन चीज़ों में हम यहाँ मानते हैं सरकार फेल है। बाकी द्विपक्षीय संबंधों में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सरकार के नेतृत्व जो प्रधानमंत्री जी का है वो बहुत बढ़िया चल रहा है, कोई दिक्कत।
समय देने के लिए धन्यवाद।